हेलो फ्रेंड्स वेलकम हैं आप लोग का आज के न्यू व्लॉग में फ्रेंड्स आज मैं आप लोग को जो स्टोरी सुनाने वाली हो यहाँ पे जिस गाउं के बारे मैं आप लोग को बता रही थी कि भूतिया गाउं है यहाँ पे तो आज मैं उस गाउं के बारे में आप लोगों को बताती हूं यह चंपावा जिले में आने वाला गाउं है स्वाला गाउं कहते हैं इसको और इस गाउं में कोई भी नहीं रहता है अभी अभी तो एकाद लोग कुछ रह भी रहें बोल रहे थे लेकिन वैसे इस गाउं में क किसी भी इंसान को यहाँ पर बसने नहीं देते हैं। 1952 से पहले यह भी एक आम गाउं जैसा ही हुआ करता था, लेकिन इस साल 1952 में यहाँ कुछ ऐसा घटित हुआ कि जिसके बाद यह पूरा गाउं वीरान हो गया। लोगों की मताबिक साल 1952 में यहाँ PSC की एक बाटालियन गुजरी थी, इसी बीच बाटालियन के एक गाड़ी खाई में गिर गई थी, इसमें मौजूद सैनिक मदद के लिए लोगों को पुकारते रहे लेकिन इस गाउं के किसी भी व्यक्ति ने उनकी मदद नहीं की, और बोला तो यह भी जाता है कि लोगों ने उनकी मदद करने की बजाए उनका सामान ही लूटना शुरू कर दिया, गाड़ी के अंदर फसे जवान अपने बचाव के लिए गाउं के लोगों को पुकारते रहे, लेकिन गाउं के लोग उनका सामान लूटकर भाग गए और जवानों की तड़ब तड़ब कर गाड़ी में ही मौध हो गई थी, कहा जाता है कि इस घटना के बाद से गाउं में कुछ भी पहले जैसा नहीं रहा, यहां रह रहे हैं लोगों का गाउं में रहना मुश्किल हो गया, जिससे पूरा गाउं खाली हो गया, बताया जाता है कि यहां इन सैनिकों की आत्मा आज भी घुमती है, उन सैनिकों की आत्मा यहां किसी भी व्यक्ति को टिकने नहीं देती कई लोगों ने दावा किया है कि रात के समय उन्होंने इस जगे पे सैनिकों को गूमते वे देखा है इस गाउं के जो भी लोग रहने वाले हैं वो इस घटना के बाद दूसरे गाउं में चले गई उनके मताबिक गाउं में रात के समय निकलना मुश्किल हो गया था हाला कि लोगों को अपनी गलती का एहसास हुआ और उन्होंने जिस जगे पर वा गाड़ी गिरी थी वहाँ एक मंदीर का निर्माण भी करवाया लेकिन इस्तिती में खास बतलाव नहीं हुआ आज भी वह मंदीर वहाँ पे मौजूद है और हर यहां से गुजरने वाले व्यक्ति इस मंदीर में सिर जुखाने जरूर जाता है लेकिन ये गाउं आज भी खाली है एक बार बीच में फिर से लोगों ने यहां पे बसने की कोसिस की लेकिन फिर से उनके साथ वही सब कुछ घटनाए होने लगी तो लोगों ने फिर से गाउं को खाली कर दिया और अभी कुछ लोग आए हैं वहाँ पे एक फैमली देखी थी हमने वहाँ पे तो शायद हो सकता है कि दीरे दीरे लोगों का अगर वहाँ पे टिकने दे उनको तो हो सकता है अंदर विश्वास भी हो सकता है लेकिन अंदर विश्वास तो नहीं होगा जब पूरे गाओं वाले पूरा गाओं भी खाली करके चले गए सबके साथ ऐसा ऐसी घटनाए हुई तो इसलिए ऐसा भी नहीं कह सकते हैं देखिये कब तक वहाँ पे दुबारा से लोग आते हैं यह तो फ्यूचर में ही पता चलेगा और आप लोगों को पहाड़ों में तो यह कहाणी किस से बहुत ज़्यादा सुनाई देते हैं भूत के लेकिन एक दो भूतों की कहाणी सुनी थी हमने और ऐसे तो नहीं सुना था कि पूरा ही गाओं खाली हो गया गाओं की और वारे में बताया तो फ्रेंड्स आई होब कि आप लोगों कोई व्लॉग अच्छा लगा होगा अच्छा लगा हो तो चैनल को लाइक शेर और सब्सक्राइब जरूर करें और मिलते हैं हम नेक्स व्लॉग में तब तक के लिए बाइबाई थैंक्यू सो मच